बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम अलेकुम लेक्चर नमबर 35 सब्जेक्ट स्टेटिस्टिक क्लास सेकंड इयर चैप्टर नमबर 11 पेज नमबर 69 शार्ट कोश्चन है बिटा कोश्चन नमबर 17 डिफाइन नान सेंप्लिंग एरर को डिफाइन करें हो इट कैन बे डिदिऊसे उसे हम कैसे क्म गर सकते हैं वह एरर जो पैदा होता है रिफाइन करते देटा है अरेंड़ करते वक्त और बियान करते वक्त खमें देटा बीटा 화 एरर को डिफाइन के वक्त reteए हम क्या कहते हैं बिटा non sampling errors कहते हैं for example हम one error पहले बात क्या है कि यह इंसानी गलती के वज़ा से हो सकता है second error error of measurement कि measurement की वज़ा से भी error आ सकता है अब non sampling error can be reduces by कि हम non sampling error को कैसे कम कर सकते हैं first part बिटा improving the method of selection कि जो हम data collect करने के लिए method यूज करते हैं उसको improve करके proper training of the investigator के investigator को proper training दी जाए उसके बाद third consulting the expert to analyze the data कि किसी expert को consult करना चाहिए को data को ची तरह से ब्यान करें उसके बाद बेड़ा page number one to one के long question है question number 11 random variable has the following probability distribution random variable की मारे पास following probability distribution given है x की value दे दिए उसने 3, 4, 5 p of x भी दे दिए 0.2, 0.4 और 0.4 if sample of size 3 हमने कितने का sample लिया है sample size लिया भी अř till 3 कली है by example size कम की bag? now a small n से so small n क्या हो जबगा 3 are taking with replacement sampling कैंपः भीड़ाूवीडी पॉपलेशमेट है from the population, population मेंसे what should be mean and variance of the sampling distribution of mean moż मालूम करें what should be the mean and variance ري के mean amount 디자بر का होग net sampling distribution of mean sampling distribution of mean पहे तो बेटा सांप्लेंग डिस्ट्यूबिशन का मीन किया हता है दो होता है मूए ऐकस बार और हैं सेंदर अरफ मेन हमने क्या y अमक्ते क्लिक से हैं मुए एकस बार केटें तो बेटा हमने तीन चीज़े मौए ओ मेन्फ से से पहले population का mean मलूम करेंगे population का mean के आउता है summation x pfx की को लुट है तो बिटा x की value given है 3, 4, 5 pfx भी given है 0.2, 0.4 और 0.4 table बनाएंगे x pfx का इसका मतलब है कि x की तमाँ values को multiply करवाना है pfx की तमाँ values के साथ 3 multiplied by 0.2 तो 0.6 आजाएगा 4 multiplied by 0.4 तो 1.6 आजाएगा 5 multiplied by 0.4 तो 2 आगया हमें क्या चाहिए summation x pfx चाहिए तो बिटा x की तमाँ values को plus कर लेंगे 0.6 plus 1.6 plus 2 तो summation x pfx किसके एकोल आजाएगा 4 के एकोल आजाएगा summation x pfx की जगा पिसकी value बुट करवा देंगे 4.2 तो यह हमारे पास population का mean निकलाएगा 4.2 के एकोल अब हमें population का variance चाहिए variance किसके एकोल उत्ता है बिटा sigma square summation x square pfx माइनस summation x pfx होल का square तो इसके लिए summation x pfx यह तो हम आजाएगी मलूम कर चुके है हमें क्या चाहिए x square pfx का sum चाहिए तो बिटा table बनाएंगे x square pfx कि x की तमाँ values को दोबारा multiply करवा देंगे x pfx के जाद तो x square pfx हमें मलूम हो जाएगा 3 multiplied by 0.6 तो 1.8 4 multiplied by 1.6 तो 6.4 5 multiplied by 2 तो 10 आजाएगा तो जहां से हम क्या करेंगे बिटा summation x square pfx की तमाँ values को plus कर लेंगे 1.8 प्लस 6.4 प्लस 10 summation x square pfx निकल आएगा जो कि इसके एकोल है 18.2 के एकोल है तो बिटा summation x square pfx की जागा उसकी value put करवा दी 18.2 minus का sign as it summation x pfx ये बिटा मारे पास क्या निकला था 4.2 तो उसकी जगा पर क्या आजाएगा 4.2 का square 18.2 एजित आगया minus का sign as it 4.2 का square किसके एकोल होता है 17.64 की इकोल होता है 18.2 में से minus करेंगे 17.64 को तो sigma square निकला एगा किसके एकोल है 0.56 की इकोल है अब बिटा उसने कहा था में mu x bar मालूम करो sigma square x bar मालूम करो sampling क्या with replacement हो बिटा with replacement में mu x bar किसके एकोल होता है तो बेटा, Mu की value, यहां पर put करवा देंगे, Mu क्या निकला है, 4.2 निकला है, तो Mu X bar क्या आजेगा, 4.2, अब हमने क्या मलूम करना है, Sigma square X bar, with replacement में, किस के एकोल होता है, Sigma square divided by N के एकोल होता है, तो बेटा, हमने Sigma square मलूम किया था, किसके कोल है ? 0.56 को 3 पे डिवैड करेंगे सिगमा स्केल एक्सicaire बाइट इस बार आजाएगा जो किसके कोल है ? 0.1866 के कोल है 2 condemned 2ания, Mu X-bar किसकेकोल आ या ? 4.2 के सिगमा स्केल X-Bar किसकेकोल आ या ? .1866 के कोल आ या Principesas System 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 Standardize of Mean provides how to understand the σ Trumpet के प्लिकेत गूता है तो स्टेंडर रप्लाइब करेंगे दिए जिरो पॉइंट 1866 के उपर स्टेडरूट अपलाइब करेंगे स्टेंडर के साथ कैंसल होजाइगी तो सिग्मा एकस बारा जेगा जिसे हम स्टेंडर रहमीन कहते हैं किसके इक्णागा पॉइंट 4320 के एकुल 0.1866 की बैटा जज़र लेंगे तो किसके एकुल आजाएगा 0.4320 तो बैटा तीन चीज़ उसने बिच्छी थी हमने तीनों मलाउम कर लिए मुव एक्स बार किसके एकुल आगया 4.2 के सिग्मा स्केर एक्स बार 0.1866 के और सिग्मा एक्स बार किसके एकुल आगया 0.32 0.4320 के एकुल ओके बैटा अल्ला आफिस